इस वीडियो में इस टॉपिक में आप जानेंगे कि जो आप सेल एग्रीमेंट, रेंट एग्रीमेंट जो आप सौ रुपये के, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये के स्टाम्प या दस रुपये के स्टाम्प पे जो बना लेते हैं, क्या कोर्ट में कानूनी तरीके से वो वैलिड हैं कि नहीं, लीगल तौर पे वैलिड है कि नहीं, और क्या इसमें संशोधन हुआ, अब आप एग्रीमेंट किस तरीके से तैयार करें जो कि मान्य हो। सबसे पहला, सबसे बड़ा क्वेश्चन, क्या सौ रुपये, दस रुपये, पाँच सौ, हज़ार रुपये के स्टाम्प पर जो आप एग्रीमेंट बनाते हैं वो वैलिड हैं कि नहीं? तो उत्तर होगा ऐसे एग्रीमेंट जो हैं वो वैलिड नहीं है, वो बिल्कुल इलीगल हैं। सवाल आता है क्यों इलीगल है और किस कानून में इसका प्रावधान किया गया है, तो मैं आपको बता रहा हूं। लेकिन इससे पहले मैं साथियों आपसे कहूंगा कि यदि आप कोई भी लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं या उत्तर प्रदेश में कोई ज़मीन खरीद रहे हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कराना चाह रहे हैं, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है। साथियों मैं आपको बताता हूँ, यदि आप कोई ज़मीन खरीद रहे हैं, पैसों का लेन देन होता है, या आप एग्रीमेंट बना लेते हैं पाँच सौ रुपये के, हज़ार रुपये, दस रुपये के स्टाम्प पे, तो मत बनाइएगा, वो इलीगल है। आप अपना घर मकान कुछ भी उठा रहे हैं, वहाँ पे आप रेंट एग्रीमेंट दस रुपये, दस रुपये या सौ रुपये, हज़ार रुपये के स्टाम्प पर बना रहे हैं, तो मत बनाइए, वो इलीगल है। सवाल आता है कि क्यों इलीगल है, तो देखिए पहले आप समझ लीजिए कि ये होता क्या है एग्रीमेंट। एग्रीमेंट जो है वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट सेक्शन टू, ये एक वचन पत्र है या कह सकते हैं वचनों का समूह, क्योंकि आप लोग एक दूसरे को वचन देते कि मैं इतने रुपए में दूंगा, इतनी साल तक रहूंगा या इतने रुपए में बेच रहा हूँ। एक वचनों का समूह है, इसे कहते हैं एग्रीमेंट। तो इसके बारे में प्रावधान करता है वही प्रॉपर्टी ट्रांसफर एक्ट सेक्शन 54 में संशोधन हो जाने के कारण अब जो भी आप एग्रीमेंट बनवाएंगे वो रजिस्ट्रीकृत होना चाहिए, यानी कि रजिस्टर्ड होना चाहिए रजिस्ट्री ऑफिस में। दूसरा एक कानून और है, उत्तर प्रदेश रजिस्ट्री अधिनियम की धारा 17 सबसेक्शन 2 के अनुसार इकरारनामा रजिस्ट्रीकृत होना अनिवार्य है। इकरारनामा यानी कि एग्रीमेंट, ठीक है। और अचल संपत्ति का एग्रीमेंट, चाहे अचल संपत्ति की कोई भी कीमत हो, अगर आप एग्रीमेंट कर रहे हैं तो उसका रजिस्ट्रीकृत होना बिल्कुल अनिवार्य है। आप सीधा तौर पर यह समझ लीजिए कि यदि आप एग्रीमेंट कर रहे हैं और जिस चीज़ का एग्रीमेंट हो रहा है उस चीज़ की कीमत जो है वो सौ रुपये से अधिक है, तो आपको रजिस्ट्रीकृत करवाना अनिवार्य होगा। आप इसके लिए रजिस्ट्री अधिनियम सेक्शन 70 सबसेक्शन 2 देख सकते हैं और प्रॉपर्टी ट्रांसफर एक्ट सेक्शन 54 देख सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से जो है आप रजिस्टर्ड एग्रीमेंट ही कराएं। और रजिस्टर्ड एग्रीमेंट का एक बेनिफिट होता है कि अगर मान लीजिए कोई भी व्यक्ति शर्तें तोड़ रहा है तो आप उसको फॉलो करवा सकते हैं, आप उसका पालन करवा सकते हैं कोर्ट द्वारा। और यदि मान लीजिए कोई सेल एग्रीमेंट हुआ है, आपने पैसे दे दिए, वो पैसे नहीं ले रहा या रजिस्ट्री नहीं करा रहा, तो आप कोर्ट द्वारा रजिस्ट्री भी ले सकते हैं। तो साथियों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो जानने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाए, और चैनल को लाइक करें। और कोई भी लीगल एडवाइस लेनी है आपको तो ले सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथियों धन्यवाद।